नमस्कार दोस्तों, मैं vikas स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे चैनल helping hand forever पर। दोस्तों, Rajapalayam Mills Limited इस कंपनी का Rights Issue कल से ओपन होने जा रहा है, तो इसके बारे में थोड़ी जानकारी दे देता हूं आपको। और एक चीज़ बता देते हैं कि जो राइट एंटाइटलमेंट्स आपको अलॉट होते हैं किसी भी Rights Issue के दौरान, तो वो एज ए फ्री शेयर आपको नहीं मिलते हैं, वो राइट एंटाइटलमेंट्स मिलते हैं। जितने आप राइट एंटाइटलमेंट्स मिले हैं आपको, उतने तक आपके पास राइट होता है कि आप राइट शेयर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको इशू प्राइस पे करके जो है वो राइट शेयर्स Rights Issue के लिए अप्लाई करना पड़ता है। तो चलिए अब बात करते हैं Rajapalayam Mills Limited का जो है Rights Issue ओपन हो रहा है कल 18 तारीख से। तो ये ओपन हो रहा है 18 जनवरी 2023 से और क्लोज होगा 7 फरवरी 2023 को। तो जो भी इन्वेस्टर, जो एलिजिबल इन्वेस्टर हैं, इस पे अप्लाई करना चाहते हैं इस Rights Issue के लिए, वो 18 जनवरी से लेकर 7 फरवरी तक अप्लाई कर सकते हैं। इशू का जो प्राइस रखा गया है वो रखा गया है पाँच सौ उनहत्तर रुपये, five sixty nine rupees पर शेयर का यहाँ पर जो है राइट पर राइट शेयर का यहाँ पर प्राइस रखा गया है। और ये पूरा का पूरा अमाउंट आपको ऑन एप्लीकेशन पे करना है। इशू का साइज़ देखें तो टोटल छः लाख चौदह हज़ार छः सौ अस्सी शेयर का ये Rights Issue है और जो रेशो रखा गया है वो वन इस टू फोर्टीन का है। इसका मतलब कि record date के record date तक जिन भी इन्वेस्टर्स के पास ये शेयर होंगे उनको हर चौदह शेयर के बदले एक राइट एंटाइटलमेंट्स अलॉट किया गया होगा। अब जैसे ही Rights Issue ओपन होता है, यानी कि 18 तारीख से इसका Rights Issue ओपन हो रहा है, तो Rights Issue ओपन होने के साथ ही राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग भी स्टार्ट हो जाती है। तो ये राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग क्यों होती है? जिन भी किसी इन्वेस्टर्स को अगर Rights Issue में अप्लाई नहीं करना है तो वो अपने राइट्स जो उनको अलॉट हुए हैं उन्हें सेल करके जा सकते हैं, पूरा चाहे तो पूरा, या फिर अगर पार्शली शेयर करना है तो पार्शली सेल सेल कर सकते हैं और जो भी बचे राइट्स एंटाइटलमेंट्स हैं उन्हें वो अप्लाई कर सकते हैं या फिर पूरे के पूरे भी सेल कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर किसी को और ज़्यादा राइट एंटाइटलमेंट्स लेने हैं, अगर वो डिस्काउंट पे मिल रहे हैं तो वो और अधिक राइट एंटाइटलमेंट्स ऐड करके उन्हें जो है ज़्यादा राइट शेयर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसीलिए जो है राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग होती है। अब इसकी जो लास्ट डेट रहेगी, यानी कि 18 जनवरी 2023 से राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो रहेगी 2 फरवरी 2023। जी हाँ, तो 18 जनवरी 2023 से 2 फरवरी 2023 तक जो है वो राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग चलेगी। उसके बाद राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग तो बंद हो जाएगी, बट आप जो है इशू के लिए अप्लाई कर सकते हैं 7 फरवरी तक। और जैसे ही राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग बंद होती है उसके बाद फिर जो है राइट्स का रिनाउंसिएशन बंद हो जाता है। तो यहाँ पर ध्यान रखें कि राइट एंटाइटलमेंट्स जो होते हैं वो टेम्परेरी लिस्टेड सिक्योरिटीज़ होते हैं, क्योंकि जब राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग स्टार्ट होती है तो राइट एंटाइटलमेंट्स डिस्काउंट प्राइस यानी कि शेयर से नीचे के प्राइस पर जो है ट्रेड करते हैं तो लोगों को लगता है कि इस अमाउंट का शेयर इतने कम अमाउंट में मिल रहा है, जबकि वो राइट एंटाइटलमेंट्स होते हैं। अगर आप उन्हें परचेस कर लेंगे और कोई एक्शन नहीं लेंगे, यानी कि अगर Rights Issue के लिए अप्लाई नहीं करते हैं, तो इशू क्लोजिंग के बाद वो लैप्स हो जाते हैं। तो जो भी प्रीमियम आपने दिया है वो राइट एंटाइटलमेंट्स परचेस करने के लिए सेकेंडरी मार्केट से, वो प्रीमियम भी आपका लॉस में चला जाता है। ये जानकारी हर वीडियो में देता हूँ क्योंकि बहुत से नए इन्वेस्टर जो हैं वो राइट एंटाइटलमेंट्स को नॉर्मल शेयर खरीद कर जो है फंस जाते हैं और फिर जो है काफ़ी ज़्यादा लॉस में चले जाते हैं। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो स्टॉक का जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है वो अभी सात सौ रुपये पर चल रहा है और जो इशू प्राइस है वो 569 का है। तो कितने का यहाँ पर डिस्काउंट मिल रहा है, तो लगभग अभी प्राइस पे देखें तो एक सौ इकतीस रुपये का। और जब 18 तारीख को राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग स्टार्ट होगी तो जो फेयर वैल्यू नि-, निकल के आएगी राइट एंटाइटलमेंट्स की, वो भी एक सौ इकतीस रुपये पर ये ओपन हो, हो, होते दिख रहे हैं। तो अगर 131 इसका जो है फेयर प्राइस रहता है और 131 के नीचे चले जाती है ट्रेडिंग, तो यहाँ पर ये कहा जाएगा कि जो है डिस्काउंट पर ये ट्रेड हो रहे हैं, या फिर अगर 131 से काफ़ी ज़्यादा ओपन होता है तो फिर कहेंगे कि ये प्रीमियम पर ट्रेड हो रहे हैं। तो यहाँ पर जो डिस्काउंट या प्रीमियम डिसाइड करेगा कि जो इसका करंट मार्केट प्राइस जो ऑलरेडी लिस्टेड शेयर है उससे अगर हम इशू प्राइस घटा देते हैं तो उसका डिफरेंस जो है वो राइट एंटाइटलमेंट्स के प्राइस के बराबर चल रहा है या नहीं। अगर वो ज़्यादा है तो इसका मतलब डिस्काउंट पर राइट एंटाइटलमेंट्स ट्रेड हो रहे हैं, और अगर राइट एंटाइटलमेंट्स का प्राइस उस अंतर से ज़्यादा है, राइट एंटाइटलमेंट जो ट्रेड हो रहे हैं तो वो प्रीमियम पे ट्रेड हो रहे हैं। इस तरह से यहाँ पर ये ध्यान रखना होगा। तो बिल्कुल ध्यान रखें कि जो राइट एंटाइटलमेंट्स है वो टेम्परेरी लिस्टेड सिक्योरिटीज़ होती हैं और ये इशू क्लोजिंग के बाद जो है लैप्स हो जाते हैं। तो अब जब इनकी कल राइट एंटाइटलमेंट्स की ट्रेडिंग स्टार्ट हो जाएगी फिर हम देखेंगे कि किस तरह से ये ट्रेड कर रहे हैं और क्या एक अच्छी संभावना बनती है। तो आगे हो सकता है कि इस Rights Issue पर मैं और भी अपडेट दूँ। तो हो सकता है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, और अगर जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.